इस संपून विश्व में सरु शक्तिमान ईश्वर ही है और उनकी इच्छा के बिना एक पत्ता भी नहीं हिल सकता है। यह बात समय समय पर सिधा हो चुकी है कि इश्वर प्रत्यक्ष रूप से भले ही दिखाए ना दे लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से वह इस संसार के कंड कंड में बसे हुए हैं। यह शक्तिया कुछ ऐसे व्यक्तियों को चुनती हैं जो खुद भी सही मार्ग पर चले और दूसरे लोगों का भी सही मार्ग दर्शन कर सकें। उनकी सहायता कर सकें, लेकिन हमें कैसे पता चल सकता है कि किन व्यक्तियों के पास अलोकिक शक्ती है या कौन से व्यक्तियों पर ईश्वर की कृपा है तो आपको बता दे कि हमारे प्राचीन रंथों में कुछ ऐसे संकेतों के बारे में बताया गया है जिनसे हम ये समझ सकते हैं कि किन व्यक्तियों पर ईश्वर की कृपा तथा अलौकिक शक्तिया हैं तो चलिए जान लेते हैं उन संकेतों के बारे में पहला संकेत जिन व्यक्तियों के अंदर काम, क्रोध, इर्षया, मोमाया लोग तथा अहनकार जैसी भावनाय नहीं या बहुत कम होती हैं, उन व्यक्तियों पर ईश्वर की विशेश प्रिपा होती है ऐसे व्यक्ति व्यविचार नहीं करते, उन्हें क्रोध नहीं आता या अपने क्रोध पर काबु रखना आता है ऐसे व्यक्ति अपने मुख से कभी गाली गलोज नहीं करते ऐसे व्यक्ति अपने मन में इर्ष्या की भावना ना रख कर दया और प्रेम की भावना से दूसरों से पेश आते हैं ऐसे व्यक्ति संतोश वृत्ति के होते हैं यानि कि उसे किसी भी वस्तु का अत्यादिक लालच नहीं होता है उसे जितना प्राप्थ होता है उसमें वह स्वयम को संतुष्ट मानते है दूसरा संकेत यदि किसी व्यक्ति को सपने में कई बार मंदिर या उसके आसपास का परिसर दिखाई देता है तो शास्त्रों में ऐसे व्यक्ति को भाग्यशाली माना गया है जिन व्यक्तियों को अपने सपने में इश्वर का बार-बार साक्षात कार होता है उन्हीं व्यक्तियों के साथ इश्वर ये शक्तियां जुड़ी होती हैं भगवान ऐसे व्यक्तियों को कुछ विशिष्ट संकेट भी दे सकते हैं, जिनसे वह व्यक्ति समझ सकता है कि अलोकिक शक्तियां हर कदम पर उसके साथ हैं तीसरा संकेट जो व्यक्ति अपने देनिक कार्यस से बचा हुआ समय ईश्वर की भक्ति, आराधना और नामस्मरण में व्यतीत करता है और ईश्वर को सत्य मानते हुए उनकी अनुभूती करने में समर्थ होता है वास्तब में उस व्यक्ति के आसपास एक इश्वरिय शक्तियों का पवित्र घेरा होता है जिसके कारण उसे इश्वर का आभास होता रहता है जो व्यक्ति समाज के प्रती अपना दायत्व समझते हुए सदकारिय और पुन्य के काम करते हैं तथा मुसीबत में फसे लोगों वगरीब और लाचार व्यक्तियों की यथा संभव सहायता करते हैं आपदा और विब्दा के समय मनुष्य तथा पशुपक्षियों की हर तरह से सहायता करते हैं तथा वृध्ध, असहाय और अपन्द लोगों की समर्पित भाव से सेवा करना अपना करतव्य समझते हैं ऐसे व्यक्ति वास्तव में समाज के लिए उदाहरन सिध होते हैं लेकिन आपको यह बता दे कि हर कोई व्यक्ति यह काम नहीं करता है यह काम केवल वही व्यक्ति करते हैं जिस व्यक्ति के उपर भगवान की विशेश क्रिपा होती है तब ही उस व्यक्ति के अंदर ही ऐसे गुन उत्पन होते हैं ऐसे व्यक्ति अंत में मोक्ष प्राप्त कर लेते हैं। पाँच्वा संकेत इश्वरिय क्रिपा प्राप्त व्यक्तियों में एक अनोखी शक्ती भी होती है और वह शक्ती है। पूर्वाभास यानि की भाविश्य में होने वाली कुछ विशेश घटनाओं का पहले ही आभास हो जाना. अगर आपको भी भविश्य में होने वाली कोई दुर घटना या कोई अच्छी घटना के बारे में पहले ही अंदाजा लग जाता है तो आपके उपर भगवान की विशेश खृपा है कुछ लोगों को हमेशा अपने आसपास एक विशिष्ट प्रकार की सुगंध का अनुभव होता है हमेशा सुगंधित फूल अगर बत्ती घूप या कपूर जैसे पवित्र सुगंध का जोखा सा हवा में तैरता हुआ महसूस होता है तो यह उसके आसपास इश्वर की उपस्तिती का संकेत तथा देवी देवताओं का आशिरवाद होता है सात्वा संकेत इश्वर का समय यानि की ब्रह्म मुहूर्थ सुबह साधे 3 से लेकर साधे 5 या 6 बजे तक का समय होता है हमारे शास्त्र में इस समय को बहुत ही महत्वपून माना जाता है ब्रह्म मुहूर्थ को देवताओं का समय माना गया है क्योंकि इस समय के वातावरण में एक सकारात्मा कूर्जा का संचार होता है यदि किसी व्यक्ति की नींद प्रतिदिन ब्रहमम मुहूर्त में अपने आप ही खुल जाती है और वह व्यक्ति अपने अत्यंत प्रसंचित से अपने नित्यकर्म से निवृत होकर इश्वर की आराधना करता है और उपते हुए सूर्य को अर्ग्य देता है तो ऐसा व्यक्ति निश्चित रूप से इश्वर की इच्छा के अनुसार ही ऐसा करता है उसे ऐसा करने के लिए इश्वरिय शक्तिया प्रवृत करती है यानि की ऐसे व्यक्ति पर भगवान की कृपा बनी हुई है कई बार हम किसी मंदिर या धार्मिक स्थल पर भजन, कीर्टन या कथा सुनने जाते हैं कितने भी सुनदर भजन हो या कितनी भी अच्छी कथा हो बीच बीच में हमारा ध्यान भटख जाता है और हम कभी अपने घर के विशे में, कभी अपनी किसी समस्या पर या फिर अपने आसपास बैठे लोगों का विचार करने लगते हैं लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो भजन कीर्टन या कथा सुनने में इतने लीन हो जाते हैं कि उन्हें किसी बात का होश नहीं रह जाता उन्हें बस अपने आसपास पवित्वता का एहसास होता है और बहुत ही शुक ध्वनिया सुनाई देती हैं तो ऐसे व्यक्ति का साथ निश्चित ही अलोकिक शक्तियां दे रही हैं जो व्यक्ति इश्वर के चर्णों में ही परम आनंद की अनुभूती करता है और इश्वर भक्ति को ही वास्तविक आनंद मानता है ऐसा व्यक्ति ना तो कभी दुखी रह सकता है और नहीं किसी को दुख दे सकता है ऐसे व्यक्ति का मन और मस्तिश हमेशा शांत रहता है जिससे वो कभी भी सत्यवर सदाचार के मार्ग से विचलित नहीं होता यह उसे इश्वर से मिला एक विशेश आशीरवाद होता है जिससे वो समाज में हमेशा मान और सम्मान प्राप्त करते है अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया तो इसे अपने दोस्तों को शेयर करें और हमें सब्सक्राइब